Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम vyanjakon ka guna और भाग karna सीखेंगे, तो इसीलिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, कोष्टक के अंदर दो एक्स का वर्ग धन तीन गुणे में है तीन एक्स वर्ग धन दो एक्स धन चार, इन दोनों पक्षों का गुणा करना है। ठीक है, तो यहाँ पर गुणा करते हैं। सबसे पहले गुणा होगा दो एक्स वर्ग का तीन एक्स वर्ग धन दो एक्स धन चार से, उसके बाद होगा तीन का गुणा इस पूरे पक्ष से होगा। ठीक है, तो इसको उसी रूप में लिखते हैं। इसको लिखेंगे दो एक्स का वर्ग गुणे में है तीन एक्स वर्ग धन दो एक्स धन चार। अब यहाँ पर धन तीन है तो धन तीन का गुणा होगा अब तीन एक्स वर्ग धन दो एक्स धन चार से। ठीक है, आगे देखते हैं। दो, सबसे पहले अंकों का गुणा करते हैं। दो का गुणा तीन से करेंगे, दो तिया छः। एक्स वर्ग का गुणा एक्स वर्ग से करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स की घात चार धन दो एक्स वर्ग का गुणा दो एक्स से करेंगे तो दो दूनी चार, और एक्स वर्ग का गुणा एक्स से होगा तो ये हो जाएगा एक्स की घात तीन धन दो एक्स वर्ग का गुणा चार से करेंगे तो दो चौके आठ और एक्स वर्ग का एक्स वर्ग धन तीन का गुणा तीन एक्स वर्ग से होगा तो तीन तिया नौ एक्स का वर्ग होगा धन तीन का गुणा दो एक्स से होगा तो तीन दूनी छः एक्स हो जाएगा धन तीन का गुणा चार से करेंगे तीन चौके बारह हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए समान घात वालों को जोड़ना घटाना कर लेंगे। तो देखिए छः एक्स की घात चार, एक्स की घात चार वाला अन्य पद नहीं है तो इसको यहाँ लिखेंगे छः एक्स की घात चार धन एक्स की घात तीन वाला भी पद अगला नहीं है तो ये हो जाएगा चार एक्स की घात तीन धन आठ एक्स वर्ग है धन नौ एक्स वर्ग है, दोनों में घात एक्स वर्ग है तो इनको जोड़ देंगे तो आठ और नौ कितना हो जाएगा सत्रह एक्स का वर्ग हो जाएगा धन ये कितना है यहाँ पर छः एक्स है तो अन्य एक्स वाला पद नहीं है, ये हो जाएगा छः एक्स धन बारह। ठीक है, तो देखिए दो एक्स वर्ग धन तीन गुणा तीन एक्स वर्ग धन दो एक्स धन चार, इनका गुणनफल क्या आ जाएगा छः एक्स की घात चार धन चार एक्स की घात तीन धन सत्रह एक्स वर्ग धन छः एक्स धन बारह, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है ऋण चौदह एक्स वर्ग ऋण तेरह एक्स धन बारह भागित दो एक्स धन तीन। तो हमें ऋण चौदह एक्स वर्ग ऋण तेरह एक्स धन बारह में भाग देना है दो एक्स धन तीन से। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं।
देखिए यहाँ पर हम भाग दे देते हैं, ऋण चौदह एक्स वर्ग ऋण तेरह एक्स धन बारह में हमें भाग देना है दो एक्स धन तीन से। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर भाग देते हैं, हम यहाँ पर ऐसी संख्या लेंगे कि सबसे पहले तो यहाँ धन चिन्ह है, यहाँ ऋण चिन्ह है, तो ऐसी संख्या लेंगे जो जिससे ऋण चौदह एक्स का वर्ग आए। ठीक है, तो हम यहाँ पर ऋण सात एक्स लेते हैं। ठीक है, अब देखिए ऋण सात एक्स का गुणा इस पूरे पद से करेंगे और जो आएगा इस पूरे पद से घटा देंगे। तो यहाँ पर गुणा करते हैं, धन और ऋण का गुणा होगा तो ऋण हो जाएगा, दो एक्स का गुणा ऋण सात एक्स से होगा तो कितना हो जाएगा, सात दूनी चौदह, एक्स गुणा एक्स कितना होता है, एक्स का वर्ग होता है। ठीक है, इसके बाद फिर यहाँ पर धन तीन है तो धन तीन और ऋण सात का गुणा होगा तो धन ऋण का ऋण हो जाएगा। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, सात या इक्कीस एक्स हो जाएगा। ठीक है, अब हमें यहाँ पर घटाना है, तो देखिए जब घटाते हैं तो चिन्ह बदल जाते हैं। ठीक है, माइनस का प्लस हो जाएगा, यहाँ भी माइनस का प्लस हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए चौदह एक्स वर्ग ये ऋण में है और ये नीचे वाला धन में हो गया, तो ये दोनों कट जाएंगे। और देखिए यहाँ पर अब एक्स वाले पक्ष को हल करते हैं, तो यहाँ देखिए यहाँ पर जो प्लस वाला है वो बड़ा है इक्कीस एक्स, तो इक्कीस एक्स में से तेरह एक्स घटा देंगे तो कितना बचेगा, प्लस में आठ एक्स बचेगा। ठीक है, अब आठ एक्स बचा और क्या पद बच गया यहाँ पर, बारह बच गया, तो इसको लिख देंगे धन बारह लिख देंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर फिर से भागफल में ऐसा अंक लेना है कि गुणा करे तो आठ एक्स आए। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ लेते हैं धन चार, अब चार का गुणा दो एक्स से करेंगे तो कितना आ जाएगा, चार दूनी आठ एक्स धन चार का गुणा तीन से करेंगे कितना आ जाएगा, चार तिया बारह आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ चिन्ह बदल जाएंगे, धन का ऋण हो जाएगा और यहाँ भी धन का ऋण हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए ये बारह में से बारह गया शून्य और आठ एक्स में से आठ एक्स गया शून्य, क्योंकि ये धन वाला है ये ऋण वाला है, यहाँ बारह धन वाला है ये ऋण वाला है। ठीक है, तो देखिए शेषफल हमारा शून्य आ गया, तो हमारा भागफल कितना आया, ऋण सात एक्स धन चार, तो ऋण सात एक्स धन चार इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन बटन को दबा दें। धन्यवाद।